तो आप सभी कक्षा दसवीं के छात्रों का स्वागत है। छात्रों, आज की इस वीडियो में हम कक्षा दसवीं विषय हिंदी छत्तीसगढ़ बोर्ड त्रैमासिक परीक्षा 2022-23 का पेपर देखने वाले हैं। संपूर्ण पेपर विथ solution के साथ देखेंगे, जिससे आप अच्छे से अच्छे पूर्णांक लेके आ सको अपने 26 सितंबर 2022 को होने वाले पेपर पे। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट। आपको बता दें कि जो पेपर देखने वाले हैं, आपके पेपर में सेम टू सेम फंसने के 26 तारीख को सेम टू सेम फंसने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। और यदि सेम टू सेम मान लो नहीं भी आता, फिर भी यदि आपके पेपर में इसी पेपर से 50 टू 60, 60 टू 70 परसेंट क्वेश्चन आएंगे। इसलिए छात्रों, आप इस पेपर को बहुत ज़्यादा अच्छे से सारे के सारे क्वेश्चन आंसर को पढ़ लीजिएगा, यदि आपको पेपर में बहुत अच्छे अंक लाने हैं तो। करते हैं वीडियो को स्टार्ट। यहाँ पर आप देख सकते हो नोट, सभी प्रश्न हल करना अनिवार्य है। समय तीन घंटे पूर्णांक पचास। पहला क्वेश्चन है, सही विकल्प चुनकर लिखिए, जिसमें फर्स्ट है हटीली शब्द प्रयुक्त है, चार ऑप्शन है, तो यहाँ पर आपका आंसर आ जाएगा अलसी के लिए। ठीक है, हटीली शब्द किसके लिए प्रयुक्त है? अलसी के लिए। सेकेंड है माई की बगिया तपोभूमि है, है ना, तो मार्कंडेय ऋषि की तपोभूमि है। किसकी तपोभूमि है? मार्कंडेय ऋषि की। कौन सी बीमारी का इलाज डॉक्टरों के पास नहीं होता? तो टैक्स बीमारी का इलाज नहीं होता। मिट्टी से कलाकृति बनाना है तो मरण शिल्प। ठीक है, मरण का मतलब ही मिट्टी होती है, है ना, जिसे कुम्हार बनाता है, मृण शिल्प। क्या करना है आपको? टिक मृण शिल्प। पांचवा क्वेश्चन जो कि आपको सेम टू सेम देखने को मिल जाएगा, कंधे डालने का अर्थ है, तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा पराजित होना। क्या आ जाएगा आंसर? पराजित होना। इसके बाद प्रश्न दो है छात्रों, घिसा पाठ किस विधा से लिया गया है? तो इस प्रश्न का उत्तर आप चेक कर लीजिएगा, बाकी solution आपको हम नेक्स्ट वीडियो पे दे देंगे। ठीक है, इसलिए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके आपके फ्रेंड को भी वीडियो शेयर कर दीजिएगा, जिससे आपके साथ साथ आपके दोस्तों की भी हेल्प हो जाए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो कि है थर्ड है, अरुण किस प्रदेश का राजकुमार था? फिर चौथा प्रश्न है, वनवासियों का जीवन कैसा होता है, है ना। पांचवा प्रश्न है, जब जनता की भौहें क्रोध में तन जाती हैं तो क्या-क्या होता है? छठवां प्रश्न, इसके बाद निम्नलिखित मुहावरों का अर्थ लिखते हुए अपने वाक्यों में प्रयोग कीजिए। यहाँ पर आ है भुकुटी चढ़ाना और बा है आरती के लिए ढूंढना। ठीक है, इनका अर्थ लिखना है और वाक्य में प्रयोग करना है, तो solution नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएगा आपको। सेवंथ क्वेश्चन है, निम्न शब्दों के विलोम शब्द लिखिए, तिमिर और सीमित, है ना। आठवां प्रश्न है आपका, माटी वाली के बिना टिहरी शहर के कई घरों में चूल्हे तक का ना का जलना क्यों मुश्किल हो जाता था? इस प्रश्न का उत्तर भी आप अच्छे से याद कर लीजिएगा, आपको सेम टू सेम देखने को मिल जाएगा। नौवां प्रश्न है, बच्चे साफ सफाई का पाठ पढ़ने के बाद अगली कक्षा में किस प्रकार तैयार होकर आए थे?
इसके बाद जो अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, कविता में एक माँ के द्वारा अपनी बेटी की जिस तरह की सीख दी गई है वह वर्तमान में कितनी प्रासंगिक और औचित्यपूर्ण है, समूह में विचार विमर्श कर लिखिए। ग्यारहवां प्रश्न है, महादेवी वर्मा को अन्य विद्यार्थियों की अपेक्षा घिसा ही क्यों याद रहा? बारहवां है, विंध्य और सतपुड़ा को लेखक ने किस रूप में चित्रित किया? इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टीन, कौशल में आयोजित होने वाले उत्सव के परंपरागत नियम क्या थे? इसके बाद चौदहवां प्रश्न है, मजदूरों के पारिवारिक जीवन का हाल कैसा होता है, पाठ के आधार पर लिखिए। प्रश्न क्रमांक पंद्रह है, निम्न गद्यांश का संदर्भ प्रसंग सहित व्याख्या कीजिए। कंधे डाल दूं तो गजब हो जाए, दुनिया लड़खड़ाकर गिर जा गिर पड़े, जमाने का दौर बंद हो जाए पर मैं कांधे नहीं डालता, न डालूंगा, मैंने निरंतर निर्माण किया है, विध्वंस ना करूंगा, यदि करना हुआ तो पुनर्निर्माण करूंगा, जिसके लिए मुझे थकान महसूस नहीं होती, कभी अलकस नहीं लगती, रोया रोया फड़कता रहता है। ठीक है, तो इसको आपको याद कर लेना, संदर्भ प्रसंग सहित व्याख्या। और इसके अथवा में जो है बीमारियां बहुत देखी, पर निमोनिया, कोलेरा, कैंसर जैसे लोग मरते हैं। ठीक है, टैक्स की ऐसी बीमारी है जिससे वे मर रहे हैं, तो इसे भी आप देख लीजिएगा। इसके बाद सोलहवां प्रश्न है, निम्नलिखित पद्यांश के संदर्भ प्रसंग सहित व्याख्या कीजिए, है ना। तो पद्यांश है, देखा आया चंद्रग्रहण, देखता हूँ दृश्य अब मैं, मेड़ पर इस खेत की बैठा अकेला, एक बीते के बराबर यह हरा ठिकाना, ठिगना चना बांधे मुरेठा शीश पर। इसका भी आप संदर्भ प्रसंग सहित व्याख्या, इसकी भी आप संदर्भ प्रसंग सहित व्याख्या याद कर लीजिएगा। देन सत्रहवां क्वेश्चन देखते हैं, जो कि है आपका नाम अतुल है, आप नगर पालिका भिलाई जिला दुर्ग में रहते हैं। आप अपने क्षेत्र में फैली महामारी के रोकथाम हेतु नगर के स्वास्थ्य अधिकारी को एक पत्र लिखिए। अथवा में है परीक्षा अवधि में ध्वनि विस्तारक यंत्र लाउड स्पीकर पर रोक लगाने हेतु जिलाधीश धमतरी को एक पत्र लिखिए। ठीक है, उनका नाम दिया गया है क्या, धमतरी। अठारहवां प्रश्न देख लो, जो कि लास्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर ढाई सौ शब्दों में निबंध लिखिए। ठीक है, विज्ञान के चमत्कार या विज्ञान के बढ़ते चरण, विज्ञान के उपयोग सदुपयोग, कुछ भी बोलो आपका विज्ञान का तो आता ही है। विद्यार्थी जीवन में अनुशासन, बेरोजगारी की समस्या में निदान, स्वच्छता अभियानों में छात्रों की भूमिका। तो इसे आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा, विज्ञान वाला और विद्यार्थी जीवन में अनुशासन। ठीक है छात्रों, ये सारे के सारे प्रश्नों के उत्तर आपको बहुत ज़्यादा अच्छे से पढ़ने हैं, क्योंकि यही क्वेश्चन आपको पेपर में आएंगे। ठीक है, अधिकतर बिल्कुल सेम टू सेम प्रश्न आपको पेपर पे आएंगे, तो आप अच्छे से याद कर लीजिएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जितने भी आपके फ्रेंड हों उन सभी को वीडियो शेयर कर दीजिएगा। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, अभी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, धन्यवाद।